बीजेपी ने बुधवार को अपने लोकसभा चुनाव के प्रत्याशियों के नाम की दूसरी सूची जारी कर दी है। इसके साथ ही भाजपा ने उनकी पहले लिस्ट के बाद मध्य प्रदेश में 29 में से बचे हुए पाँच लोकसभा सीटों पर बने सस्पेंस को भी खत्म कर दिया है। बीजेपी ने अब तक बालाघाट, छिंदवाड़ा, इंदौर, धार, उज्जैन इन सीटों पर नाम रोक कर रखे थे, लेकिन बीजेपी ने अब इन सीटों के प्रत्याशियों के नाम का ऐलान कर दिया है। आइए जानते हैं क्या है पूरा मामला। मैं हूं सपना और आप देख रहे हैं Pradesh Tak. मध्य प्रदेश की जिन पांच सीटों पर पहली लिस्ट के बाद अब तक सस्पेंस बना हुआ था, उसमें से छिंदवाड़ा और इंदौर इस वक्त की सबसे चर्चित सीट है। छिंदवाड़ा एमपी लोकसभा सीट की एक लौती ऐसी सीट रही है जहां से पिछले लोकसभा चुनाव में बीजेपी को कांग्रेस नेता नकुलनाथ के खिलाफ हार का सामना करना पड़ा था, जिसके बाद लगातार सभी इस बात का इंतजार कर रहे थे कि इस लोकसभा चुनाव में बीजेपी कमलनाथ के गढ़ में किसको उतारेगी। वहीं इंदौर सीट को लेकर अब तक ये अटकलें लगाई जा रही थी कि बीजेपी यहां से मौजूदा सांसद का टिकट काटकर किसी महिला प्रत्याशी को चुनावी मैदान में उतार सकती है। पर अब बीजेपी के लोकसभा प्रत्याशियों की दूसरी लिस्ट जारी होने के साथ बीजेपी के एमपी के लोकसभा प्रत्याशियों के चेहरे सामने आ गए हैं। एमपी के बचे हुए सीटों पर बीजेपी ने balaghat loksabha सीट से डॉक्टर भारती पारधी को उम्मीदवार बनाया है। छिंदवाड़ा से नकुलनाथ के सामने विवेक बंटी साहू बीजेपी के उम्मीदवार होंगे। इंदौर सीट पर वर्तमान सांसद शंकर लालवानी को रिपीट किया गया है। उज्जैन सीट से अनिल फिरोजिया और धार सीट पर सावित्री ठाकुर को उम्मीदवार बनाया गया है। इन सभी प्रत्याशियों के नाम की घोषणा के साथ ही मध्य प्रदेश लोकसभा के सभी 29 सीटों के प्रत्याशियों के चेहरे साफ हो गए हैं। लेकिन कांग्रेस की ओर से अभी तक एमपी में सिर्फ 10 लोकसभा सीटों पर ही प्रत्याशियों का नाम साफ हो पाया है, जिसके बाद अब ये देखना है कि कांग्रेस अब बची हुई सीटों पर बीजेपी के दिग्गजों के विरुद्ध किसको उतारती है। आप ऐसे ही देश और दुनिया की खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ Pradesh Tak पर।